तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 28 में हमसे क्या पूछा गया है। Two particles A and B of masses 20 gram and 30 gram respectively are at rest at a certain time. तो जो यहाँ पे दो पार्टिकल्स हैं उनके मास हमें यहाँ पे गिवन है 20 ग्राम एंड 30 ग्राम, दोनों ही यहाँ पे क्या है कुछ समय के लिए रेस्ट पे हैं। Because of this forces exerted by them on each other the particles start moving. तो उसमें यहाँ पे कुछ फोर्स लगने के बाद यहाँ पे क्या जो पार्टिकल्स है वो यहाँ पे मूव करने लगेंगे। At a given instant particle A is found to move towards east with a velocity of 6 centimetre per second. जो हमारा यहाँ पे पार्टिकल ए है वो यहाँ पे ईस्ट डायरेक्शन में मूव कर रहा है with a velocity of 6 centimetre per second. What is the velocity of particle B at this instant? तो हमें यहाँ पे पार्टिकल बी की क्या निकालनी है, velocity निकालनी है सेंटीमीटर पर सेकेंड में। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। अगर हमारा यहाँ पे पार्टिकल जो है वो अगर रेस्ट में होगा, अगर जो हमारा यहाँ पे पार्टिकल है वो अगर यहाँ पे रेस्ट में होगा तो जो हमारे यहाँ पे लीनियर मोमेंटम है, जो हमारा यहाँ पे लीनियर मोमेंटम है वो भी हमारा यहाँ पे क्या होगा, जीरो हो जाएगा। वो हमारे यहाँ पे हो जाएगा जीरो। क्या हो जाएगा हमारे यहाँ पे, जीरो हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ linear momentum of particle A. तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ linear momentum of particle A, linear momentum of particle A. तो पार्टिकल ए पे जो हमारे यहाँ पे लीनियर मोमेंटम लग रहा है वो यहाँ पे कितना लग रहा है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा M one V one. M one हमारे यहाँ पे क्या होगा, mass of particle A and V one हमारे यहाँ पे क्या होगा, velocity of particle A. तो एम वन हमें यहाँ पे कितना गिवन है, एम वन हमें यहाँ पे 20 ग्राम गिवन है क्वेश्चन में, and velocity of particle one, तो velocity of particle A हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 6 सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 120 ग्राम सेंटीमीटर पर सेकेंड हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ linear momentum of particle B. तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ linear momentum, linear momentum of particle of particle B. तो जो हमारे यहाँ पे linear momentum of particle B है वो कौन से डायरेक्शन में मूव कर रहा है, वो हमारे यहाँ पे वेस्ट डायरेक्शन में मूव कर रहा है, टुवर्ड्स वेस्ट डायरेक्शन। इसका मतलब ये हमारे यहाँ पे किसमें अपोजिट डायरेक्शन पे मूव कर रहा है। और जो हमारे यहाँ पे पार्टिकल ए की डायरेक्शन थी वो हमारे यहाँ पे क्या थी, टुवर्ड्स ईस्ट थी। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टुवर्ड्स ईस्ट थी। और इसकी जो यहाँ पे मूवमेंट होगी वो यहाँ पे क्या होगी, अपोजिट डायरेक्शन में होगी। तो इसका भी हम यहाँ पे फॉर्मूला लिख लेते हैं। तो हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, M two V two. M two हमारे यहाँ पे कितना गिवन है, 20 ग्राम गिवन है, और वी टू हमें यहाँ पे निकालना है। और जो हमारे यहाँ पे मोमेंटम ऑफ सिस्टम होगा वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, जीरो होगा। तो मैं यहाँ पे टोटल लीनियर मोमेंटम निकाल लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ टोटल मोमेंटम। तो जो हमारे यहाँ पे टोटल मोमेंटम होगा वो हमारे यहाँ पे क्या होगा।
M one V one plus M two V two. और जो हमारे यहाँ पे टोटल मोमेंटम का सिस्टम होगा वो यहाँ पे क्या होगा, जीरो होगा। इसको हम यहाँ पे जीरो ही लेके चलेंगे। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ एम वन की। एम वन हमें यहाँ पे ट्वेंटी इंटू सिक्स, टोटल हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी हो जाएगा। तो एम वन वी वन की जगह हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, one twenty gram centimetre per second लिख सकते हैं, plus M two V two. M two हमें यहाँ पे पहले से गिवन है जो कि यहाँ पे कितना है, थर्टी ग्राम है। तो जो हमारे यहाँ पे पार्टिकल बी का मास था वो हमें गिवन था thirty gram multiply V two, जो कि हमें यहाँ पे क्या करना है, निकालना है। इसको यहाँ पे फर्दर सॉल्व करेंगे तो जो हमारा 120 है अगर लेफ्ट साइड जाएगा तो नेगेटिव का हो जाएगा, तो नेगेटिव का 120 इक्वल टू 30 का यहाँ पे कितना हो जाएगा, we to हो जाएगा। फर्दर सॉल्व कर लेते हैं तो वी टू इक्वल टू हमारे यहाँ पे कितना आएगा, माइनस का 120 डिवाइडेड बाई यहाँ पे कितना आ जाएगा, 30 आ जाएगा। तो सॉल्व करने पे हमारे यहाँ पे कितना आएगा, माइनस का 4 सेंटीमीटर पर सेकेंड आएगा। कितना आएगा हमारा, माइनस का 4 सेंटीमीटर पर सेकेंड। ये यहाँ पे नेगेटिव इसलिए आएगा क्योंकि जो सेकंड पार्टिकल की जो वेलोसिटी है वो यहाँ पे क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में है, टुवर्ड्स वेस्ट है, और जो पहले वाले पार्टिकल की थी वो ईस्ट डायरेक्शन में थी, इसके लिए इसकी जो वेलोसिटी है वो यहाँ पे क्या थी, पॉजिटिव थी। और अगर इसकी वेलोसिटी यहाँ पे दूसरे डायरेक्शन में होगी, अगर वेलोसिटी अपोजिट डायरेक्शन में होती है तो वो यहाँ पे क्या आ जाती है, नेगेटिव में आ जाती है। तो हमसे यहाँ पे क्या पूछा गया था, वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल बी, जो कि हमने यहाँ पे निकाल लिया माइनस का 4 सेंटीमीटर पर सेकेंड। होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।